नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको हाथ पैर कांपने की समस्या से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। हाथ पैरों में कंपन होने पर व्यक्ति का कोई कंट्रोल नहीं होता है। ज़्यादातर यह समस्या बुजुर्ग लोगों में होती है, परंतु आज के समय में गलत आदतों और बदलती जीवन शैली के कारण ये समस्याएं बच्चों और जवान लोगों में देखी जाती है। जो लोग नींद को भरपूर नहीं लेते हैं या जिन्हें अनिद्रा की समस्या होती है, उन्हें हाथों पैरों में कंपन होने लगती है। ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा की कमी होने पर भी आपको इस समस्या का सामना करना पड़ सकता है। जो लोग मानसिक तनाव या डिप्रेशन में रहते हैं, उन्हें भी इस समस्या का सामना करना पड़ सकता है। पार्किंसंस रोग की समस्या होने पर भी आपको कंपन महसूस हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस समस्या से निपटने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। प्रतिदिन एक गिलास पानी में एक नींबू का रस मिलाकर पीने से इस बीमारी में बहुत ही लाभ होता है। सोयाबीन या तिल में दूध मिलाकर लेने से भी इसमें फ़र्क दिखता है। बकरी के दूध का सेवन करने से भी रोगी को बहुत ही लाभ मिलता है इसमें। शरीर में विटामिन बी की कमी होने के कारण आपको हाथों पैरों में कंपन और आपके दिमाग द्वारा किए जाने वाले कार्यों में बाधा उत्पन्न हो सकती है। इसलिए आपको हरी सब्जियों, फलों, दालें, बीन्स, अंडा आदि का सेवन करने से विटामिन और अन्य मिनरल्स की कमी को पूरा करने में मदद मिलती है, जिसके कारण आपको हाथों और पैरों में होने वाली कंपन की समस्या से भी राहत पाने में मदद मिलती है। तगार की जड़ भी हाथों और पैरों में होने वाली कंपन की समस्या से आपको आराम दिलाने में मदद कर सकती है आपकी, क्योंकि इसमें आपको मांसपेशियों, दिमाग को शांत और अनिद्रा की समस्या को दूर करने के गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल के लिए आप दिन में दो से तीन बार इसकी चाय बनाकर इसका सेवन कीजिए, इससे आपको आराम महसूस होगा।
इसके अलावा इस समस्या से बचने के आसान उपचार है कि आप नियमित सुबह उठकर ध्यान व योगा करें। ऐसा करने से आपके दिमाग को रिलैक्स रहने में मदद मिलती है, साथ ही मानसिक तनाव व अनिद्रा की समस्या से भी राहत मिलती है। और आपको शाम के समय भी पार्क आदि में वॉक या जॉगिंग के लिए ज़रूर जाना चाहिए, इससे भी आपको फ़ायदे होंगे। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।